किसान भाइयों, सरसों में अधिक उत्पादन के लिए ज़रूरी है कि हम सरसों की उन्नत किस्मों की बुआई करें। इसके लिए उन्नत किस्में हैं Aravalli RN 393, Lakshmi, Vasundhara, RGN 145, RRN 573, RB 50, NRCDR 601, NPJ 112, Giriraj, Pusa सरसों 26 और बायो 902। किसान भाइयों, सरसों की बुआई 15 सितंबर के बाद और अक्टूबर के अंतिम सप्ताह तक कर लेनी चाहिए। 15 सितंबर और अक्टूबर के अंतिम सप्ताह के बीच में सरसों की बुआई कर लेनी चाहिए। समय पर बुआई करने से फसल भी अच्छी होती है और मोयला और पाले से भी हम फसल को बचा सकते हैं। बुआई के लिए 4 से 5 किलो प्रति हेक्टेयर बीज का उपयोग करना चाहिए। ध्यान रखें, कतार से कतार की दूरी 30 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 10 सेंटीमीटर रखनी चाहिए। बुआई से पहले बीजोपचार जरूर करना चाहिए। इसके लिए सफ़ेद रोली या सफ़ेद फफोला रोग के लिए मेटालेक्सिल 6 ग्राम प्रति किग्रा बीज की दर से उपचारित करना चाहिए। सरसों की फसल को पेंटेड बर्ग और आरा मक्खी बहुत नुकसान पहुंचाती है। इसके लिए सरसों की बुआई के समय ही बीज को इमिडाक्लोप्रिड 6 ग्राम प्रति किग्रा बीज की दर से उपचारित करना चाहिए। यह उपचार करने से इसमें पेंटेड बर्ग और आरा मक्खी लगने की समस्या नहीं आएगी। या फिर किसान भाई को जैव फफूंदनाशी या अन्य रोगों से फसल को बचाने के लिए trycoderma से बीजोपचार करना चाहिए। इसके लिए किसान भाई को 10 ग्राम trycoderma प्रति किलो बीज में मिक्स करके फिर बुआई करनी चाहिए। और बुआई से 3 से 4 सप्ताह पहले गोबर का सड़ा गला खाद आवश्यकता अनुसार खेत में डालना चाहिए। किसान भाइयों को ध्यान रखना चाहिए कि मेटालैक्सिल और इमिडाक्लोप्रिड या फिर trycoderma, इन तीनों में से किसी एक से ही बीजोपचार करना चाहिए। इस प्रकार से हम अच्छी किस्म और बीजोपचार के माध्यम से एक अच्छी सरसों की फसल और अच्छी पैदावार हम ले सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा, इसके लिए कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।